दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका फिर से एक और नई वीडियो में और इस बार आपके लिए लाया हूं एक और 5G फ़ोन। नाम अब तक आप पढ़ चुके होंगे गैलेक्सी A23। चलिए बिना देर करे इसकी unboxing करते हैं और देखते हैं हमें क्या-क्या मिला है बॉक्स में। बॉक्स ओपन करते ही अंदर आपको मिल जाता है एक और बॉक्स। आप समझ ही गए होंगे कि इसके अंदर हमें क्या मिलने वाला है। इसके अंदर यूज़र मैनुअल के अलावा और कुछ नहीं होता। अब यूज़र मैनुअल देने के लिए इतना बड़ा बॉक्स डालने की कोई ज़रूरत नहीं होती फ़ोन में। इसको चार्जर और यूएसबी के बॉक्स के अंदर ही लगा सकते थे। छोटी-छोटी सी यूज़र मैनुअल होती हैं। चलिए आपको निकाल के भी दिखा देता हूँ कि देखिए इतने बड़े बॉक्स में इतनी सी यूज़र मैनुअल, गया ना बॉक्स वेस्ट। साथ में बॉक्स के पीछे आपको मिलता है सिम इजेक्टिंग टूल। अब यूज़र मैनुअल तो हम कभी पढ़ते नहीं और ना कोई और पढ़ता होगा, तो चलिए इसको वापसी अंदर डालते हैं और आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमें फ़ोन के नीचे और क्या-क्या मिला है दूसरे बॉक्स में। फ़ोन भाई साहब बाहर निकल जाओ थोड़ी देर के लिए, हमें अंदर देखने दो बॉक्स में क्या-क्या है। दोस्तों सबसे पहले आपको देखने के लिए मिल जाता है एक 25 वॉट का फास्ट चार्जर। इसके साथ आपको मिलती है टाइप सी की यूएसबी केबल। चलिए इसको भी वापसी बॉक्स में रखकर फ़ोन की तरफ आगे बढ़ते हैं। दोस्तों फ़ोन तीन कलर में अवेलेबल है, लाइट ब्लू, ऑरेंज और सिल्वर। छः जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज में अगर आप इस फ़ोन को लेंगे तो ये आपको मिलेगा तेईस हज़ार का। आठ जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज में आप अगर इसको लेंगे तो ये आपको मिलेगा पच्चीस हज़ार का। दोस्तों चार कैमरा आपको इसमें मिलते हैं। सबसे पहले मिलता है अल्ट्रा वाइड एंगल पाँच मेगापिक्सल में, उसके बाद आपको मिलता है बीच में पचास मेगापिक्सल का मेन कैमरा और फिर दो मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा और फ्लैश के ऊपर आपको मिलता है दो मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा और आठ मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा। दोस्तों एक्वेरियम का पानी ख़राब होने के बाद भी आप देख सकते हैं कि पिक्चर बहुत क्लियर आई है। इसकी बैक और इसका फ्रेम दोनों प्लास्टिक के हैं। आप इसकी बैक देख सकते हैं कितना ज़्यादा रिफ्लेक्शन देती है। किसी भी तरीके की लाइटिंग में आप इस फ़ोन को अगर निकालेंगे तो ये आपको बिन बारिश रेनबो दिखा ही देगी। राइट साइड में आपको मिल जाता है पावर बटन और वॉल्यूम कीज़। इसी पावर बटन पर आपको फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिलता है। नीचे आपको मिलता है headphone jack, type C charging port, एक स्पीकर और एक माइक्रोफोन। डॉल्बी एटमॉस का आपको इसमें सपोर्ट मिल जाता है। लेफ़्ट पे आपको मिलती है एक सिम ट्रे। आप इसमें दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। बेहतर कॉल की क्वालिटी के लिए आपको इसमें मिलता है दो माइक्रोफोन का सपोर्ट। तो चलिए फ़ोन को ऑन करते हैं और इसको यूज़ करके देखते हैं। 6.6 इंच की आपको इसमें full rectangle rounded corner full H D plus P L S L C D display मिलती है। रिफ़्रेश रेट आपको इसमें 120 हर्ट्ज़ का मिलता है। क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 का आपको इसमें प्रोसेसर मिलता है। प्रोसेसर काफ़ी पावरफुल है, आप इसमें बी जी एम आई जैसे गेम आसानी से खेल सकते हैं। पाँच हज़ार एम एच की आपको इसमें बैटरी मिलती है। अब क्योंकि चार्जर आपको 25 वाट का मिला है तो एक घंटे के अंदर अंदर आपका फ़ोन चार्ज हो जाना चाहिए।
फ़ोन ज़्यादा हैवी भी नहीं है, 197 ग्राम्स का है। फ़ोन चलाते हुए काफ़ी अच्छी फीलिंग देता है, हाथ में ज़्यादा हैवी फील नहीं होता है। दोस्तों ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो ये एंड्रॉयड 13 के साथ आपको मिलता है। गेमिंग के लिए अगर आपको किसी फ़ोन की तलाश है तो आप इस फ़ोन को गेमिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि आपको इसमें 120 हर्ट्ज़ का रिफ़्रेश रेट मिलता है। सैमसंग ए फोर्टीन से अगर आप इसको कंपेयर करेंगे तो उसमें आपको रिफ़्रेश रेट मिलता है सिर्फ 90 हर्ट्ज़ का। सैमसंग ए फोर्टीन में आपको चिपसेट जो मिला था वो था एक्सिनोस 1330 का, और ए ट्वेंटी थ्री में आपको जो चिपसेट मिलता है वो मिलता है स्नैपड्रैगन 695 का। तो चिपसेट दोनों में ही बहुत पावरफुल हैं। दोनों ही फ़ोन से आप टेन एट्टी पी की रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, लेकिन ए फोर्टीन में एक कमी है, उसमें आपको कोई वाइड एंगल कैमरा नहीं दिया गया है, जो आपको ए ट्वेंटी थ्री में पाँच मेगापिक्सल का मिलता है। दोस्तों अपने Specifications के हिसाब से भी फ़ोन का प्राइस जो है आपको कैसा लगा, इसकी रिफ्लेक्टिव बैक और इसका चिपसेट, ये सब आपको कैसा लगा फ़ोन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फ़ोन्स के बारे में अप टू डेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।